Hello and welcome to Engineering Buzz Institute. तो गाइज आज हम लोग पहुंच गए हैं अपने डे 12 में fluid mechanics में। हम लोग यहाँ पे Civil Through Questions की सीरीज़ कर रहे हैं, जिसमें हम लोग daily SSC JE, GATE, ESE, state AE JE के क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। अभी हम लोग SSC JE के previous year questions fluid mechanics subject के डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम डे 12 में पहुंच गए हैं और हम 130 क्वेश्चंस ऑलरेडी डे 11 तक कंप्लीट कर चुके हैं और अभी हम 131 टू 140, 140 क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि ये हमारा Telegram Channel है which is Engineering Buzz Institute. इसमें हम लोग डेली क्विजेस डालते रहते हैं Civil Engineering के सब्जेक्ट्स के भी और साथ ही साथ स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स के भी। तो स्टैटिक जीके और करंट अफेयर का अलग चैनल है और बाकी Civil Engineering के सब्जेक्ट्स का अलग चैनल है। तो इन, इन दोनों ही चैनल के लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां जाकर इन सारे के सारे क्विजेस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। अभी आज हमने जो fluid mechanics में 10 क्वेश्चंस डाले थे अपने इन इस Telegram Channel में, उसी का हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो हम पहले इसमें क्विज अपलोड करते हैं, उसके बाद इस यूट्यूब चैनल में उन क्वेश्चंस का डिस्कशन करते हैं। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस SSC JE, GATE, ESE या फिर स्टेट AE JE में पूछे गए क्वेश्चंस होते हैं। पहला क्वेश्चन है which of the following is measured with the help of an orifice meter. तो ऑरिफिस मीटर की हेल्प से हम क्या मेजर करते हैं? ऑरिफिस मीटर की हेल्प से हम क्या मेजर करते हैं? डिस्चार्ज। ठीक है, तो option A will be the correct option. आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ऑरिफिस मीटर का कंस्ट्रक्शन कैसा होता है। तो मान लीजिए हमारा पाइप है, सर्कुलर पाइप है, ओके, यहाँ पे हम लोग प्लेट्स लगा देते हैं परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। ये हमारी प्लेट्स हो गई। तो अब जो पानी है वो इस तरीके से फ्लो होगा, है ना, ऐसे करके इस तरीके से फ्लो होगा। तो जो इनिशियल एरिया है उसको मैंने मान लिया कि हमारा जो एरिया था सर्कुलर पाइप का वो था A one, okay, this is A one. और जो यहाँ पर जो प्लेट्स हमने एंटर की वहाँ पर जो एरिया है इट इज़ ए नॉट. और जो मिनिमम एरिया है स्ट्रीम लाइंस का, पानी की जो स्ट्रीम लाइंस है उनका जो मिनिमम एरिया है let this be A two, ठीक है। तो इस एरिया को जो, जो मिनिमम एरिया होता है इसको हम वेना कॉन्ट्रैक्टा कहते हैं। तो मिनिमम एरिया ये नहीं होगा, यहाँ पर वाला एरिया मिनिमम नहीं होगा, मिनिमम इससे कुछ आगे होगा जहाँ पे पानी ऐसे करके जाएगा और फिर उसके बाद फिर से फैल जाएगा बाहर को, ठीक है। तो this area is A two. तो कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन एक होता है, कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं सी सी से। तो coefficient of contraction is equals to what, A two divided by A naught, that means area at vena contracta divided by area at orifice meter, ठीक है। तो हम डिस्चार्ज जो होता है ऑरिफिस मीटर की हेल्प से जो हम निकालते हैं, यहाँ पर एक हम यहाँ पे हम वो डाल लगाते हैं और एक जो ट्यूब है यहाँ पे लगाते हैं और इन दोनों ट्यूब्स में मरकरी भर देते हैं। उसके बाद इनका जो लेवल है, लेवल का डिफरेंस हम नापते हैं एक्स, ठीक है। उसके बाद हम एच निकालते हैं। एच is equals to होता है हमारा X into specific gravity of mercury, जो यहाँ पे फ्लूइड है उसकी specific gravity divided by specific gravity of जो फ्लूइड यहाँ पे बह रहा है, जो वाटर है हमारा, specific gravity of liquid this या ये वाला लिक्विड माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ से हम एच निकाल लेते हैं। तो डिस्चार्ज की वैल्यू क्या होती है for an orifice meter, Q is equals to होता है C C into A one A naught under root two G H divided by under root A one square minus A naught square into C C square, ठीक है। तो ये होती है discharge for in case of an orifice meter. इसी को हम इज इक्वल्स टू लिख सकते हैं C D into A one A naught under root two G H divided by under root A one square minus A naught square, ठीक है। तो C D is coefficient of discharge और C C is coefficient of contraction. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option A, that means orifice meter को हम यूज़ करते हैं फॉर मेजरिंग डिस्चार्ज। तो डिस्चार्ज मेजर करने के लिए हम मेनली चार इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते हैं। एक तो हमारा वेंचुरी मीटर होता है, वेंचुरी मीटर, then orifice meter, ठीक है, ऑरिफिस मीटर होता है सेकंड, देन नोजल मीटर होता है एक, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है, एल्बो मीटर। तो यही चार आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इन चारों के आपको नाम पता होने चाहिए कि डिस्चार्ज मेजर करने के लिए हम इन चार डिवाइसेस का यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following represents the correct range of coefficient of discharge of venturi meter, ठीक है। तो आपको ये वेंचुरी मीटर, अभी हमने चार इंस्ट्रूमेंट डिस्कस किए ना डिस्चार्ज फाइंड आउट करने के लिए, पहला था वेंचुरी मीटर, देन था ऑरिफिस मीटर, उसके बाद था नोजल मीटर और एंड में था एल्बोमीटर। तो इन चारों के चारों इंस्ट्रूमेंट्स में आपको कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज, इसका तो आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है एल्बोमीटर का। इन तीनों इंस्ट्रूमेंट्स में वेंचुरी मीटर, ऑरिफिस मीटर और नोजल मीटर का कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज आपको पता होना चाहिए। वेंचुरी मीटर में सबसे कम लॉसेज होते हैं, इसलिए जो इसका कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज होगा वो हाईएस्ट होगा। It will be what around zero point nine five to zero point nine eight.
ऑरिफिस मीटर में सबसे ज़्यादा लॉसेज होते हैं। सबसे ज़्यादा लॉसेज क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें एनर्जी बहुत लॉस होती है। यहाँ पर हमने देखा ना इसका कंस्ट्रक्शन, ये जो ये यहाँ पर जो है ये सेपरेशन ऑफ फ्लो हो रहा है, तो इसकी वजह से एनर्जी लॉसेज होते हैं ऑरिफिस मीटर में। इसलिए ऑरिफिस मीटर में जो कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज होता है वो बहुत कम होता है, it is around point six to point six five. Nozzle meter में इन दोनों के मिड में होता है coefficient of discharge, it is around zero point nine six. ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? वेंचुरी मीटर में पूछ रखा है, तो option D will be the correct option. अगला क्वेश्चन है what is the theoretical value of the coefficient of contraction, CC पूछ रखा है, for the sharp edged orifice. ठीक है, शार्प एज्ड ऑरिफिस कैसी क्या हुई, मतलब शार्प एज्ड ऑरिफिस का मतलब है कि एक बर्तन है, ठीक है, उसमें यहाँ पर एक छेद कर दिया तो उसमें जो पानी है वो इस तरीके से जाएगा, ठीक है, तो इसी को हम कहेंगे शार्प एज्ड ऑरिफिस। तो ये बोला इसमें कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन की वैल्यू क्या होती है। ठीक है, तो शार्प एज्ड ऑरिफिस के लिए आपको कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन और कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी इन दोनों की वैल्यू पूछ सकता है। तो सबसे पहले तो मैं बताता हूँ कि कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी और कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है। देखो कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी होता है ना, it is what actual velocity at vena contracta divided by theoretical velocity. ठीक है, इसको हम कहते हैं व्हाट कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी। तो यहाँ पे जो हमारे ऑरिफिस और ये ऑरिफिस है, शार्प एज्ड ऑरिफिस है, जो हमारा पानी है वो किस तरीके से होगा, ये हमारा सॉरी, तो मान लीजिए ये हमारा बर्तन है ऐसे करके, ठीक है, तो जो हमारा पानी आएगा ना इसके बाद वो इस तरीके से आएगा, ऐसे करके ऐसे, ऐसे करके ऐसे, तो ये मतलब यहाँ पे कहीं यहाँ पे इसका जो एरिया है मिनिमम होगा। ठीक है, तो जहाँ पर एरिया मिनिमम होता है उसको हम कहते हैं वेना कॉन्ट्रैक्टा। ठीक है, तो जो एक्चुअल वेलोसिटी है वेना कॉन्ट्रैक्टा है डिवाइडेड बाय जो थ्योरेटिकल वेलोसिटी है, it is equal to coefficient of velocity. ठीक है, तो it is equal to what actual velocity at vena contracta को हम वी लिख देते हैं। थ्योरेटिकल वेलोसिटी क्या होती है, कैसे निकालते हैं हम, under root of two G H. ठीक है, एच इज व्हाट हाइट, जो ग्राउंड लेवल से हमारी हाइट है और ये ऑरिफिस तक जहाँ पर हमने छेद किया है उसको हम एच बोल रहे हैं। ठीक है, तो फॉर शार्प एज्ड ऑरिफिस जो सी वी की वैल्यू होती है it is equal to zero point nine eight. ठीक है, तो ये आपको याद रखनी है, बहुत से एग्जामों में पूछ ली जाती है जे ई के एग्जामों में। अब कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन तो हमने अभी अभी पढ़ा हुआ है पिछले फर्स्ट क्वेश्चन में। It is what area at vena contracta divided by Area at orifice. ठीक है, यहाँ पर का एरिया डिवाइडेड बाय यहाँ पर का जो एरिया है, it is what coefficient of contraction. और for a sharp edge orifice जो हमारा कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन होता है it is around 0.6 to 0.7। ठीक है, तो इसमें इस जो ऑप्शंस दिए हैं उनमें से option B will be the correct option. अगला क्वेश्चन है which of the following instrument is use for measuring the discharge. तो इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज के लिए यूज़ करते हैं हम? करंट मीटर नहीं करते हैं। करंट मीटर क्यों क्यों यूज़ करते हैं हम? जब हमें हमारी कोई रिवर है, रिवर में हमें कहीं पे वेलोसिटी, यहाँ पे वेलोसिटी या फिर यहाँ पे या फिर यहाँ पे velocity, stream velocity find out करनी होती है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं करंट मीटर। ठीक है, डिस्चार्ज के लिए नहीं करते हैं। तो हम पहले स्ट्रीम वेलोसिटी निकालते हैं, उससे एरिया को अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तब हमारे पास डिस्चार्ज आएगा। तो करंट मीटर यूज़ नहीं करते। मैनोमीटर हम प्रेशर के लिए यूज़ करते हैं, हम पहले इससे पहले लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं, तो मैनोमीटर भी हम फॉर डिस्चार्ज के लिए नहीं। एनीमोमीटर हम विंड स्पीड फाइंड आउट करने के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, तो when एनीमोमीटर एनीमोमीटर हम स्पीड फाइंड आउट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वेंचुरीमीटर। तो option D will be the correct option. Question है what is the momentum correction factor for laminar flow in a circular tube. ठीक है, तो मोमेंटम करेक्शन फैक्टर को हम रिप्रेजेंट करते हैं बीटा से। It is equals to what, integration of u square d A divided by A v square. ठीक है, तो यहाँ पे u u is what, u is the velocity at a specific point. ठीक है, तो जो हमारा फ्लो है, मान लीजिए पाइप है, यहाँ पे फ्लो हो रहा है, तो u is velocity at a point और इसका integration with respect to total area divided by total area into average velocity का स्क्वायर। ठीक है, इसको हम कहते हैं मोमेंटम करेक्शन फैक्टर। तो momentum correction factor is equal to what, it is equal to actual momentum divided by average momentum. ठीक है, तो बीटा और एक होता है एनर्जी करेक्शन फैक्टर या फिर kinetic energy correction factor, it is equal to what, u cube d A divided by, sorry A D नहीं डी ए, ठीक है, integration of u cube with respect to total area divided by total area into average velocity का क्यूब। ठीक है, इसको हम कहते हैं एनर्जी करेक्शन फैक्टर या फिर काइनेटिक एनर्जी करेक्शन फैक्टर। तो it is equals to actual kinetic energy divided by mean kinetic energy, ठीक है, या फिर एवरेज काइनेटिक एनर्जी। तो हमें इनकी वैल्यूज़ याद रखनी है कुछ जो जेई के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछ ली जाती हैं। तो बीटा की value in case of laminar flow, और वो भी कब, पाइप में। अगर पाइप में हमारा लेमिनार फ्लो है तो बीटा की वैल्यू क्या होती है, फोर बाई थ्री। वहीं अगर लेमिनार फ्लो है वो भी कहाँ, पैरेलल प्लेट्स में, पैरेलल प्लेट्स में, तो जो हमारे बीटा की वैल्यू होती है इट इज़ 1.2। तीसरा केस है what, turbulent flow in case of pipe, ठीक है। तो turbulent flow in case of pipe में जो हमारी बीटा की वैल्यू होती है इट इज 1.015, ठीक है। तो ये तीनों वैल्यू हमें बीटा की याद रखनी है। अब अल्फ़ा की भी तीन वैल्यू हमें याद रखनी है। अल्फ़ा की वैल्यू फर्स्ट केस है क्या, लेमिनार, यहीं पे लिख देते हैं alpha, first case laminar pipe flow में अल्फ़ा की वैल्यू होती है 2, ठीक है, अल्फ़ा है। और लेमिनार पैरेलल प्लेट्स में जो अल्फ़ा की वैल्यू होती है it is what, it is 1.5। और टर्बुलेंट फ्लो के केस में अल्फ़ा की वैल्यू होती है 4/3, ठीक है। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है मोमेंटम करेक्शन फैक्टर यानी कि बीटा की value in case of laminar flow in a circular pipe, तो इस केस में क्या होगी 4/3, दैट मीन्स 1.33। तो option B will be the correct option. अगला क्वेश्चन है which of the following is measured with the help of hot wire anemometer. तो हॉट वायर एनीमोमीटर की हेल्प से हम वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड निकालते हैं, ठीक है। एक वेन एनीमोमीटर हमने पीछे पढ़ा था, उससे हम निकालते हैं वेलोसिटी ऑफ एयर, और हॉट वायर एनीमोमीटर से हम निकालते हैं वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, ठीक है। वेलोसिटी कोएफिशिएंट कुछ नहीं होता है। सरफेस टेंशन हम किस चीज़ से निकालते हैं ये याद रखना, आप टेंसियोमीटर से भी निकाल सकते हैं हम, टेंसियोमीटर और कैपिलरी ट्यूब से हम निकालते हैं सरफेस टेंशन, ठीक है। विस्कोसिटी हम किस चीज़ से निकालते हैं, विस्कोसिटी हम निकालते हैं विस्कोमीटर, विस्कोमीटर, विस्कोमीटर को ही हम क्या कहते हैं, विस्कोमीटर को हम रियोमीटर भी कहते हैं, ठीक है। तो viscosity is calculated using viscometer which is also known as rheometer, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, दैट मीन्स जो हॉट वायर एनीमोमीटर होता है इसकी हेल्प से हम क्या निकालते हैं, velocity of fluid. Option D will be the correct option. अगला क्वेश्चन है the motion of outgoing water from the hole made at mid point of completely filled open cylindrical tank with water is, ठीक है। तो एक हमारा टैंक है पूरा का पूरा ओपन है, यहाँ पर हमने बीच में छेद किया, तो ये बोल रहा है कि यहाँ पर से जो पानी निकलेगा वो किस टाइप का मोशन शो करेगा, ये आपको याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन ज़्यादा पूछा नहीं जाएगा। ए ई जे के क्वेश्चन, ए जे ई के एग्जाम में पूछा जा सकता है ऐसा सवाल, तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर हम छेद करेंगे तो जो फ्लो होगा it will be forced vortex flow, अगर नीचे छेद कर देंगे तो हो जाएगा फ्री वॉर्टेक्स फ्लो, ठीक है। Option A will be the correct option. अगला क्वेश्चन है if the fluid is ideal as per assumptions of Bernoulli's theorem it means that, तो अगर आइडियल फ्लूइड है तो बर्नौलीज थ्योरम में uh, जो होता है, बर्नौलीज थ्योरम में अगर आइडियल फ्लूइड है तो इसका मतलब क्या हुआ, आइडियल फ्लूइड का क्या मतलब होता है, विस्कोसिटी उसकी जीरो होती है, ठीक है, डेंसिटी उसकी कांस्टेंट होती है, उसके अलावा बल्क मॉड्यूलस उसका इन्फिनिटी होता है, सरफेस टेंशन उसका जीरो होता है, ठीक है। तो ये होता है आइडियल फ्लूइड के कैरेक्टरिस्टिक, और वो फ्रिक्शनलेस होता है।
ठीक है, इनमें से कौन सी चीज़ कौन हमारे ऑप्शन में है, इनमें से बस यही viscosity is equals to zero हमारे ऑप्शन में, ऑप्शन ए में, तो option A will be the correct option. अगला क्वेश्चन है जो the following is an assumption of Bernoulli equation. तो इनमें से कौन सी एजम्पशन है हमारी बर्नौली इक्वेशन की, कौन सी है? हमारा फ्लूइड जो है स्टीडी होना चाहिए, तो अनस्टीडी लिख रखा है, ये गलत है। रोटेशनल लिख रखा है, ये भी गलत है, रोटेशनल होना चाहिए। फ्लो इज फ्लो कंप्रेसिबल होना चाहिए, ठीक है, इनकम्प्रेसिबल होना चाहिए सॉरी, तो ये सही एजम्पशन है हमारे बर्नौली इक्वेशन की। तो option B will be the correct option. तो फ्लूइड आइडियल फ्लूइड होना चाहिए, आइडियल प्लास्टिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये, ये भी गलत एजम्पशन है। तो option B will be the correct option, that means flow should be incompressible, that means density constant होनी चाहिए हमारे फ्लो की, तभी हमारी बर्नौली इक्वेशन लगती है। तो option B will be the correct option. अगला क्वेश्चन है in a Sutro weir the discharge is proportional to. तो जो हमारे वियर्स होते हैं ना, उसमें हमेशा याद रखना है discharge is proportional to head की पावर एन, ठीक है। तो अगर हमारा वियर जो है वो रेक्टेंगुलर होगा, रेक्टेंगुलर होगा तो जो एन की वैल्यू है, एन की value is equals to three by two होती है। अगर हमारा वियर जो है वो ट्रायंगुलर है, तो ट्रायंगुलर वियर में हमारी जो एन है, एन की वैल्यू होती है फाइव बाई टू। और अगर जो हमारा वियर है वो प्रपोर्शनल है, ठीक है, प्रपोर्शनल वियर को ही हम सूत्रो वियर भी कहते हैं, ठीक है। तो सूत्रो वियर या फिर प्रोपोर्शनल वियर है तो एन की वैल्यू इक्वल्स टू वन होती है, ठीक है। इस क्वेश्चन में हमसे सूत्रो वियर में एन की वैल्यू पूछ रखी है, तो एन की वैल्यू वन होती है, तो correct option will be discharge is proportional to directly proportional to head, ठीक है। तो option D will be the correct option. So all right guys, आज के जो हमने क्विज पूछे थे अपने Telegram Channel में, उनके आंसर्स थे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, अगर गंदी लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हो, और Civil Engineering से रिलेटेड सारी सारी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर देना।